सबसे पहला सवाल सुधान शुत्रवेदी बहुत जल्दी से मेरा आप से है क्या राम केवले कलपना मातरे यदि राम कलपना है तो राष्टपिता महात्मा गांधी का राजनेतिक दर्शन राम राजी का चलावा था जवाब चाहिए महात्मा गांधी की समाधी पर लिखा हुआ है राम जूट है क्या दूसरी बात अब भारत से थोड़ा बाहर आईए पिछले ही साल याद है दीपावली में साउथ कोरिया की फर्स लेडी आई थी क्योंकि वो मानते हैं उनके परिवार की डिसेंडेंसी भगवान राम से थाईलेंड का किंग टाइटिल होल्ड करता है किंग रामा दे नाइंथ पूरे यॉरप में हरे रामा हरे कृष्णा मूमेंट चलता है ये कोई भारत ते नहीं चलाया और दुनिया में एक ही देश ऐसा है जिसके नेशनल डॉटकास्टर पर हर दिन रामायन आती है वो है दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम देश इंडुनेशिया ठीक और आप जाईए बाली जाईए इतनी बड़ी वहाँ पर मूर्तिया नजर आती है राम लक्षमन और उनकी वो और रावन का देश स्री लंका आफीशली गौर्मेंट आफ स्री लंका कहती है लिकित में कि राम थे और राम के ये ये एतिहासिक स्थल है मगर दुर भाग कि राम का देश भारत आज इस बात पे बहस करता है कि ये नहीं अब मैं एक और वैज्ञानिक बात कहता हूँ सारी चीजों के बारे में तो टेक्नोलजी बदलती रहती है नए नए चीज़े आती रहती है पहले रेडार मैपिंग नहीं थी आर्केलोजिकल एक्सिवेशन नहीं था अंदाजेस किया था था मैपिंग के थुक किया जाता है मैं पूछना चाहता हूँ साइंस इन टेक्नोलजी में सबसे बड़ी थियोरी आइंस्टीन ने रिलेटिव्टी की थियोरी दी जिसमें उसने कहा ये दुनिया सिर्फ स्पेस नहीं है टाइम एन स्पेस फोर्म है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ टाइम का सबसे अक्यूरेट परामीटर क्या हो सकता है आप कहेंगे पांच बजे हैं तो पांच तो दिल्लीम बजे ना लंदन में तो कुछ और बजा होगा इसलिए ग्रीनिश मीन टाइम है जो सारी दुनिया पे लागू है अगर आप से पूछू टाइम का एबसलूट परामीटर क्या है जो दुनिया में यहां पर छोड़िये धर्ती पे मंगल पे बहस्पत पे किसी पॉइंट अफ सोलर सिस्टम पे लागू हो इस मिया पे लिए और भगवान राम के रिलेटिव मोशिंट प्लेट यान एक्जसाइक टाइम लिका है क्या करकराश में गुरू था करकराश में चंद्रमा था कुष्यनचहतर था मकरराश में मंगल था और जब नासा ने प्रनेटोरियम सोफ्टवेर में डाला तो डेट तक निकल आई कि साथ हजार कितने सो बीसी से पहले ये हुआ था अब इसके बाद भी अगर इनको कोई सबूत चाहिए तो मन्त में एक बात करना जाता हूँ दुनिया में चार-पांच बड़े रिलिजन हैं अगर रिलिजन माने इन दुसम को तो क्रिशनिटी, इसलाम, जीज, हिंडू और बुदिष्ट बताइए कोई और ऐसा धरम है जिसके भगवान के बारे में का जाता हो, सबूत लाओ, ये हुए थे कि नहीं हुए थे, या इनसे पूछो, और भगवान राम की पहले की भी बन्शावली अवेले बूल है, और बाकी दुनिया में जितने भी लोग हुए, बाद की कुछ की तो पहले और बात की भी नहीं बेले बूल है, पहले किसी नहीं बेले बूल है, मर राजा इच्वाक उसे लेकर उसके बाद उनके पुत्र इतने साल राज किया, भगवान राम के बाद इतने पूरा डिटेल, सब कुछ जुट लाने का प्रयास, केवल इसलिए होता है कि हम पे हकूमत करने वाले जो लोग थे ना, अंग्रेज, उनको तो कहते हैं, अब मैं किसी धर्मगन के खिलाब ने, कहते हैं, 14,000 साल पहले दुनिया बनी थी, अब कैसे मानने कि उससे अदा पुराना हमारा है, इसलिए सारी के सारी समस्या है, जिनका की कलेंडर 2000 साल पहले होती है, तो यह जैसे उन्होंने कोर्ट केस की बात की, आपको पता है, मुस्लिम पक्ष इसमें कब आया है, जब भी कोई जमीन का विवाद होता है, तो उसके एक लिमिट होती है, बारा साल, अगर बारा साल तक आप नहीं कोई कोर्ट में मुकदमा दायर करते हैं, तो वो आउटडेटेड मालिया रता है, उननिस सो उननिचास दिसमबर में मूर्तियां परकट हुई, और जब पूजा शुरू हुई, यह जानते है केस कब आया, दिसमबर 1961, जब 11 दिन रह गए थे, वो 12 साल की मियाद खतम होने में, इसका मतलब पहले 11 साल तक कोई समस्या नहीं थी, 12 साल तक, अचानक वो 61 में पैदा हो गई, इस से साफ समझ में आता है, और दूसरा में एक अथार बताने चाहता हूँ, जब मुगदमा कोड में चला है न, तो कोड ने यह परमीशन किया था, कि दोनों पक्ष अपने अपने तरफ के इतिहास कारों को ला सकते हैं, जो बावरी मज़िद एक्षन कमेटिया सुनी वकबोर्ट की तरफ से इतिहास कार गए, सब वही जेनियू ब्रांट थे, आरे शर्मा, डी एन जहा और वगएरा वगएरा, मगर उनों ने एक बड़ी मज़िदार बात कही है, कोड ने पूछा, कि आप में से पांचों ने इस पश्ट किया कि आर्कियोलोजी वो नहीं जानते हैं, दूसरा प्रशन पूछा गया, दूसरा प्रशन ये था, कि सारे डॉकुमेंट दो ही भाशाओं में लिखे हैं, संस्कृत और फार्सी, दोनों ने बाकाता लिख के दिया, ना वो संस्कृत जानते हैं न वो फार्सी जानते हैं, यानि न खुदाई जानते हैं, न पढ़ाई जानते हैं, और उसके बावजूस सारी खुदाई जानते हैं, अब हमारी तरफ से जो थे, मैं इमानदारी से बता रहा हूँ, मैं वेक्तिका तुरूप से उन लोगों जानता हूँ, डॉक्टर हर्श इस्टिक भी रखे गए यानि लिट्रेरी एविडेंस और आइकेलोजिकल एविडेंस जब इसे कहा गया पहले इनों ने कहा जी वहाँ पर तो कुछ नहीं था पहले मस्जिद बनी पहले ही मस्जिद बनी थिया अब जब नीचे निकला आया इस्ट्रक्चर के ओपर मस्जिद बनाई गई थी क्यों कि नीचे इस्ट्रक्चर निकलाया अब जब इस्ट्रक्चर में निकलाया बहतर खंबे नहीं जी ये तो सब गलादे ये राम का मंदिर नहीं है मैं एक बात और कहना चाहता हूँ अगर बहस यहीं से शुरू ही होती जमीनी विवाद से तो कोई बात ये थी नहीं हुए थे तो पहले साबिद करो और हुए थे तो यहां साबिद करो और परतिकृños आए थी आजकल फिर उससे कनेक्छन है शाबानो गेस में भारत की सरकार ननिर्णे लिया धार्मिक मामले में रत भर भ्या तक्ष्थ नहीं करेंगे चोंकि धार्मिक मामले का सम्मान करती है, सरकारी आस्था से चलेगा तो अगर 180 रूपिया मुआफ़जा जो शाबानों को तैय हुआ था, वो देने का निर्णे कोट ने किया है, तो उसे पलट देंगे, कोट का अधिकार नहीं है, धार्मी भावना उपर है और एक साल बात कहते हैं कि हमारे भागवान कहां पैदा हुए तो कोट में प्रूफ करना पड़ेगा और आयोध्या में नहीं, इसी जगह में पैदा हुए ये प्रूफ करना पड़ेगा, ये जे इतना बड़ा अंतर जब दिखाई पड़ता है, तब इस प्रकार की में फाइदार ने अपनी तहरीर में लिखा, अंग्लेजों को जमाय ने लिखाए कहां कब जा पैसी खरिए मजटे जनमस्थान, भाइया existतों किसका जनमस्थान था मजझ्द वो बता दीजिए मीर बाकी के पत्थर पे लिखा फरिष्टे के उतरने की जगह इसलामी मानेताओं का अनसार कौन सा फरिष्टा उतरा था वो बता दीजिए सुनिए यह ताब 1992 करें यह 1976 में आठ खंबे नीचे खुदाई में निकल रहे थे यह आर्केलोजिकल सर्वे की रिपोर्ट में है और यह बताने वाला केके मुहमद है वो किसने लाग रखे थे इंद्रा गांधी रखी थी क्या बताईए ना अम में पर पुस्ता हूँ सुने एक सबावागा अच्छा सबावागा यह जी एक बात एक मजरू करना चाहिए यह जो दुकानदारी की बात कही गई है दुकानदारी क्या होती होती हो बताता हूँ दलितों के जितने बड़े नेता पिछले सो साल में हुए पेरियार जिनका नाम था इवी रामस्वामी नायकर उसके बाद डॉक्टर अंबेडकर जिन्होंने जो साइन किये भीम राव राम जी अंबेडकर उसके बाद बाबू जग जीवन राम उसके बाद कासी राम और उसके बाद छेतरी नेताओं में राम विलास पासवान और उवित राज जिनका नाम है राम राज अरे राम को जितना हाथ में साथ दरीतों ने किया उतना तो मैं मांदारी से कहता हूं उची जातियों में ने किया